उमरिया जिले में इंसानी हमले के करीब 48 घंटे बाद रिहायशी क्षेत्र को आज टाइगर ने छोड़ दिया है। पार्क अधिकारियों की माने तो टाइगर अब वन क्षेत्र दमना बीट की ओर निकल गया है। रिहायशी क्षेत्र में टाइगर मूवमेंट की जो लाइव तस्वीर सामने आई है, वह हैरान कर देने वाली है। पार्क प्रबंधक करीब दो दिन से तीन हाथियों एवं चौदह टैप कैमरा की मदद से रेगुलर टाइगर की मूवमेंट पर नजर रखे हुए थे, जिससे फिर से एक बार मेल टाइगर रिहायशी क्षेत्र पर इंसानी हमला न कर सके। गौरतलब है कि मानपुर परिक्षेत्र के ग्राम रोहनिया में दो दिन पहले अर्चना चौधरी और उसके डेढ़ वर्षीय बेटे राजबीर चौधरी पर किसी मेल टाइगर ने हमला कर दिया था। घटना के बाद से ही पार्क अमला अलर्ट मोड पर था। हमले के बाद से ही टाइगर गांव के आसपास ही आबादी वाले क्षेत्र में था। नर बाघ के गांव छोड़ते ही पार्क प्रबंधक ने टैप कैमरा निकाल लिए थे। इंसानी हमले के 48 घंटे बाद भी गांव में टाइगर मूवमेंट की खबर ने ग्रामीणों को दहशत में रखा था। उधर टाइगर के हमले में घायल 27 वर्षीय अर्चना चौधरी की हालत घटना के बाद से ही नाजुक बताई जा रही है। इन्हें जबलपुर मेडिकल कॉलेज में भर्ती कर इलाज किया जा रहा है। वहीं साल भर के बेटे राजवीर चौधरी की हालत पहले से बेहतर बताई जा रही है।